मृत्यू क्या है और कैसे इसके पार जाया जाता है इसके बारे में थोड़ा विस्तार से समझते हैं मृत्यू के बारे में हम सभी के अपने अपने विचार हैं और सदा सरदा से ही इंसान जो इस बात में इंटरस्टीड रहा है इस बात को जानने में कि आखिर मृत्यू के बार ऐसा क्या होता है कौन सी घटना घटती है इंसान के साथ क्या होता है आखिर जानना चाहता है वो कि भी क्या होता है मृत्यू के बाद तो हम सभी जानते हैं मृत्यू के बाद आत्मा की सिर्थी के बारे में थोड़ा और जितनी नौलेज मुझे है उन सारी चीज़ों को मैं इकठा करके आपके साथ शेयर कर रहा हूँ अब ये knowledge कहां से आई है as a past life regression therapist लोगों की past life में जाकर हम देखते हैं और past life के बीच में एक समय होता है पिछली जनम पिछली जब मृत्यू हुई थी तब और ये वाला जो जनम है इन दोनों को अगर बीच का जो time period होता है उसे उसे जो है LBL यानि life between देखा जा सकता है तो बीच का time भी देखा जा सकता है इस technique के द्वारा ये चीज़े देखे जाती है दुनिया भर के इसके लिए proof मौजूद है साधन मौजूद है मैं सब प्रूव करने के लिए यहां पर अभी नहीं बैठा हूं तो जो लोग इस बहस में पढ़ना चाहते कि थोड़ा बहुत भी उपनिश्टों में आपका इंट्रस्ट है तो इक पर पढ़िए जाकर उसके बाद फिर आप इस सारी बाते इसली समझ सकते हैं तो जिनकी यह बात है अब आये अपनी यात्रा की इपनी स्टोरी की शुरुवात करते हैं तो आत्मा कभी नश्ट नही तो इस पर फिरसार से समझते हैं एक उधारन देता हूं यहां पर स्टीव जोबस एपल के जो सीयो स्टी जोबस रहे हैं सबी बहुत से लोग एपल का फोन यूज़् करता है जानते हैं आक इनके जो सीयो रहे हैं जिन्होंने यह डिसकवर किया जिन्होंने ऐसी चीज़े बनाई उनकी मरने के कुछ टाइम कुछ सेकंड पहले की उनकी उनकी बात जो है उनके मुझ से शब्द निकले थे यह उनकी ऑफिशल जो इसी उनके परसनल वेबसाइट है वहां पर भी चीज मैंशन है कुछ ऐसा इन्होंने इनके मुझ से निकला मौत के समय में एक व्यक्ति के मुझ से आश्च्रे के भाव प्रगट होना कुछ फोटी बात नहीं है कहीं ना कहीं इन्हें वो गहरी अंडरस्टेंडिंग थी जहां से हम कुछ इसके बारे में निश्कार्स निकालते हैं आपने भ कोई एक आद एक ऐसा निकले या शायद हजार में से को एक आद निकले जो मुस्कुराते वजाते हैं अधिकतर लोग तो यहां से रोते हैं चीखते चिलाते जाते हैं कोई भाग इसा होता है जिन्होंने जीवन के इस राज को समझा होता है तो इस जगत में से निकलते कोई कोई व्यक्तियों मोत के समय में वाओ कैसे कर सकता है हम ने और चीज़ेंगे लोगों को वाओ करते हूं देखा है कि अच्छी चीज़ देखते हैं तो वाओ क्या बात है ऐसा क्या दिखा उनको अब हम नहीं कह रहे से मुक्ति का अनुबव कर रहे थे या फिर वो कुछ ऐसा देख रहे थे जहां वो जाने वाले थे जिसके बारे में यह बात करने हैं तो चलिए इसके बारे में थोड़ा और विस्तार से समझते हैं तो इसी तरह से ब्रिटिश नियुरो सर्जेंट डॉक्टर इबन अलेक्जेंडर कॉमा से निकले तो उन्हों अपने अनुबव को बताया तो उन्होंने का कि मोत के बाद बहुत कुछ अलग होता है यह सब अनुबव वर्णन किये हुए है कुई मैं अपने तरफ से बना करनी बोलना इसलिए आपको रेफरेंसी दे रहा हूं शायद आपको कुछ समझ में आ जाए इस बारे में क्योंकि बहुत से लोग इसके बारे में बोलते हैं यह सब ऐसी है वैसे आपकी मर्जी बहुत सारे बादल चमकती चूजें कोई गाइड कोई सुरंग कुछ ना कुछ घटित होता है उसक के बाद मात्मा की वस्था कैसी होती है पहली बात तो इस प्रॉसेस को यहां से निकलते हुए ही अब इसके ओपर मैंने दो वीडियो व्रेवीस्टार से बनाकर डाले हैं कि अगर शुब करम करने वाले लोग मरते हैं जो बिलीवर्वर्द होते हैं पर मात्मा में विश्व को जानने से के बाद ही आप चीजों को बहतर डंग से समझ पाएंगे